हलो फ्रेंड धनू और कुकिंग चैनल में आपका स्वागत है आज मारे किचिन में बन रहा है लैसुन का मिक्स अचार ये अचार फ्रेंड देखने में जितना अच्छा लग रहा है इस अचार की खास बात ये है कि अचार बहुत जल्दी बन जाता है और सालों साल चलता है ये अचार बहुत जल्दी खराब नहीं होता है इस अचार को आप रोटी, पराठा, चावल किसी चीज के भी साथ खाए ये सब के साथ अच्छा लगता है तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते है यहां लैसुन मैंने लिया है लगबग देर, 100 ग्राम के करीब, 100 ग्राम के करीब मैंने लिया है हरी मिर्ची और अद्रक लिया है मैंने 50 ग्राम इन सबी चीजों को मैंने अच्छे से धूर कर साफ कर लिया है और cotton कपड़े से अच्छे से पोच लिया इन में नमी बिल्कुल भी नहीं अब यहाँ पे हम लेंगे फ्रेंट्स जार जार में मैंने आधा लैसुन डाला है इसका पेस्ट हमें बिल्कुल नहीं बनाना है बस इसे दरदरा पीसना है तो इसे आप चौपर में चाहें तो अध्रक को भी हम इसमें आधा डालेंगे हम इन तीनों चीजों को मिक्स करके इसमें पानी बिल्कुल भी मत डालिएगा और इन्हें दरदरा हम पीस लेते हैं यहाँ पे मैंने देखके इसे दरदरा पीस लिया है यहाँ पे मुझे इसे इतना ही पीसना था ना ही बहुत जा यह अचार बहुत जल्दी बनके तयार हो जाता है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है तो यहाँ पर देखिए जैसा मुझे चाहिए बिल्कुल वैसा ही बनके तयार हुआ है यह बहुत ज़्यादा ना मोटा है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला यहां पर लैसुन का जो उपर ब्राउन वाला पार्ट होता उसको हम कट कर लेंगे यह खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है और अचार को बहुत जल्दी खराब कर देता है अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके यहां पर लैसुन को मैंने दो पार्ट में काट दिया है अब हम लैसुन को इसमें मिक्स करेंगे मिर्ची को यहां पर मैंने दो छोटे पार्ट में काट किया है अब मिर्ची को भी इसमें मिक्स कर लेंगे अद्रक के छोटे छोटे तुक्डे कर लिए है यहां पर मैंने डाला है लगबग एक स्पून के करीब कलॉंजी सरसो दाना मैंने डाला है एक बड़ा चम्मच चीनी मैंने यहां डाला है आधा चम्मच चीनी अचार को प्रिजर्व करता है यहां पर मैंने नमक डाला है एक चम्मच के करीब काली मिच मैंने वन पिंचु डाला है और यहाँ पर डाला है मैंने धाई चम्मज के करीब सिर्का यह सफेज सिर्का है जिसे हम चाइनीज फूड में डालते हैं इस सिर्के के कारण हमारा अचार बिल्कुल भी काला नहीं पड़ेगा और यह बहुत जल्दी खराब बिल्कुल भी नहीं होगा इस चीजों को मिक्स करके एक दू गंटे के लिए हम छोड़ देंगे दिया है मैंने एक पैन अब इसमें डालेंगे लगबग दो चम्मज के करीब धनिया एक चम्मज जीरा दो बड़े चम्मज सौफ आदा चम्मज के करीब मैंने डाला यहां मेथी दाना अब इन सवी चीजों को हम अच्छे से भून लेंगे इनको हम तब तक भूनेंगे जब तक कि इनकी नमी सारी निकल नहीं जाती इन्हें धीरे चलाते हुए भूनिएगा नहीं तो यह जल जाएंगे अब यहां पर देखिए हमारा मसाला भून गया है अब इन्हें हम एक थाली में निकाल लेते हैं इन्हें ठंडा होने के लिए रख देते हैं यहां पैन हमारा गरम है अब इसमें हम चार बड़े चम्मच तेल को गर्म करेंगे यह मैंने घर का सरसो का तेल लिया हुआ है तेल यहाँ पे गर्म हो गया है अब गयास को कर देंगे हम बंद यहाँ पे मसाला हमारा हो गया है ठंडा तो चलिए अब इन्हें एक मिक्सी जार में हम पीस लेते हैं इन्हें बहुत ज़्यादा पतला नहीं पीसना है इन्हें हम बस दरदरा पीसेंगे फ्रेंट्स इस आजार को आप किसके साथ खाना पसंद करेंगे मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा तो चलिए यहाँ पे मसालों को मैंने पीस लिया है यह मैंने दरदरा पीसा हुआ है अब इन्हें एक हम पाउल में निकाल देंगे तेल हो गया हमारा लगबग ठंडा अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हीन एक चम्मच हल्दी पाउडर कस्मीरी लाल में चेक चम्मच आधा चम्मच काला नमक एक चम्मच सफेद नमक सभी चीजों को मच्छ से मिला लेंगे यहां पर हमें इस मिस्टरन को रखे हुए लगबग एक से दो घंटा हो गया है तो अब हम इसमें कुटे हुए मसालों को आइड करेंगे और इसमें तेल वाला मसाला डाल देंगे इन सभी चीजों को डाल कर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छार को रखने के लिए मैंने लिया है यहां काज का जार इस जार को पहले से मैंने अच्छे से धुल कर साफ कर लिया है इसमें नमी बिल्कुल भी नहीं है अब इस अच्छार को हम इस जार में डालेंगे यह अच्छार बहुत जल्दी बनके तयार हो जाता है और खाने में बहुत जादा टेस्टी लगता है तो अगर फ्रेंट्स मेरी वीडियो अच्छी लग रहे है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए इस अच्छार में हम डालेंगे ओपार से तीन और चार सम्मत के करीब तेल तेल को मैंने पहले से गुनगुना कर लिया था यह अच्छार जल्दी विल्कुल भी खराब नहीं होगा तो फ्रेंट्स लीजे तयार है लैसून का मिक्स अच्छार यह बहुत जल्दी बन के तयार हो जाता और खाने में बहुत जादा टेस्टी लगता है अगर इस बार आप लैसून का च्पटा तीखा अच्छार बनाना चाहते हैं तो एक बार मेरे स्टाइल में जरूर बनाईएगा